Hello friends, welcome to our channel. So as I already told you कि आपके जो भी डाउट्स होंगे वो हम comment box से ही लेंगे और आपने बहुत सारे Comments भी किए हैं regarding your medical and interview. तो in this video I am going to provide your answers to those questions. So first one is MNS, ma'am please reply me ma'am, 2022 MNS के लिए प्रिपरेशन करना चाहती हूँ, please ma'am suggest me any book for GK. Okay, देखो सिलेबस तो हर बार चेंज होता है, मतलब जो लेवल है वो चेंज होता है, बट जो कॉमन फैक्टर है MNS exam के लिए जो आपको अच्छे मार्क्स गेन करा सकता है, इवन पासिंग मार्क्स तो ला ही सकते हैं आप। तो the most important thing is you have to focus only on your GK and English, because science जो है वो चेंज भी होती है, कभी हार्ड आएगी कभी ईजी आएगी, है ना। तो और वैसे भी साइंस कैलकुलेटिव आएगी तो उसमें टाइम कंज्यूमिंग भी होगा। इस बार बहुत सारे बच्चों का टाइम मैनेजमेंट की वजह से ही पेपर छूटा है, तो उन्होंने डायरेक्ट ऐसे ही क्वेश्चंस कर दिए हैं। तो उस केस में आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये बात याद रखनी है कि आपको इंग्लिश और जीके पे ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि इंग्लिश और जीके हार्ड आए या इजी आए आप उसे एटलीस्ट कर तो लोगे। और साइंस आपको नॉर्मल पढ़नी है इलेवेंथ ट्वेल्थ लेवल की, जो अब तक आप पढ़ के पढ़ के आए हो, ठीक है। Next is can knock knee be cured, please tell. Knock knee का मेरे को मतलब वो नॉकनी का एक्सटेंशन होता है, लाइक कितना आपका नॉकनी है, तो उसके बेसिस पर अगर माइनर है तो ठीक है चल जाएगा, क्योंकि गर्ल्स में नॉर्मली नॉकनी देखने को मिलती है। तो अगर ज़्यादा है नॉकनी तो वो अनफिट कर सकते हैं आपको, क्योंकि नॉकनी में रिजेक्शन होता है, ये मुझे पता है बस। Next is ma'am I have high myopia around minus seven point one, don't have any other problem, will I rejected? Of course, मतलब MNS में जो नॉर्मल आपका मायोपिया होना चाहिए that is plus minus three point five dioptre, ठीक है। अगर प्रीवियस वीडियो देखोगे आप medical की तो उसमें मैंने आपको बताया था plus minus five dioptre, but you know कि हाइट में चेंज हुआ है तो वो आपको बताया गया था इस बार 2020 में, लेकिन जो आई का जो क्राइटेरिया है वो भी चेंज किया है। अब जो आई में जो मिनिमम जो आपको चलेगा that is minus plus minus three point five dioptre, ये मैक्सिमम तक आपका चल सकता है, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। और माइनस प्लस माइनस फाइव हो गया और आपका तो माइनस सेवन पॉइंट वन है, तो ये बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इसमें तो आपको रिजेक्शन मिल सकता है, क्या मिलेगा इसमें, इसमें आप रिजेक्ट हो सकते हो क्योंकि आपका मायोपिया सेवन पॉइंट वन है, ये बहुत ज़्यादा है। Next is okay, ओ शिट यार ऐसे कमेंट क्यों करते हो आप आपस में ही। Next is but your problem is curable while there is no chance. Ma'am my eyesight is so weak, minus five dioptre मैंने आपको आई का बता ही दिया है, आई आपका plus minus three point five dioptre तक चलेगा। Which institute is good for MNS coaching classes? Offline coaching classes का मेरे को कोई आइडिया नहीं है और मैंने कभी सुना भी नहीं है ऑफलाइन MNS के बारे में, तो I mean MNS के लिए कोचिंग लेना ज़रूरी नहीं है, आप सेल्फ स्टडी से भी निकाल सकते हो। इस बार भी कई बच्चे हैं, मैं आपको कमेंट दिखा दूंगी, बहुतों ने सेल्फ स्टडी से ही किया है। ओके, दी पासिंग सर्टिफिकेट अवेलेबल नहीं है, डिजी लॉकर पर है, उसके बिना नहीं चलेगा क्या? पासिंग सर्टिफिकेट अगर आपका सीबीएसई बोर्ड है तो सीबीएसई बोर्ड जो है वो आपको पासिंग सर्टिफिकेट देते हैं, तो अगर आप सीबीएसई बोर्ड से ट्वेल्थ किए हो तो आपको पासिंग सर्टिफिकेट बिल्कुल मिलेगा। और ये जो पासिंग सर्टिफिकेट है ये आपका ट्वेल्थ का होना चाहिए, ठीक है, ट्वेल्थ का पासिंग सर्टिफिकेट मांगा है यहाँ पर, क्योंकि MNS जो है वो ट्वेल्थ बेस्ड एग्जाम है, तो आपको ट्वेल्थ का पासिंग सर्टिफिकेट चाहिए। ओके, अगर डिजी लॉकर से डाउनलोड किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो भी चल जाएगा, लेकिन पासिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए। डिपेंड करता है देखो बोर्ड पर, सीबीएसई बोर्ड तो रिलीज़ करता है, मैंने आपको इस वाली वीडियो में भी प्रोवाइड किया है पासिंग सर्टिफिकेट, मैंने आपको शो किया है, do and check this video. आपको वीडियो के एंड में पासिंग सर्टिफिकेट मैंने शो किया है कि वो किस टाइप का दिखता है। Okay ma'am, is TC same to school leaving certificate? ये सेम होता है। School leaving certificate is actually the transfer certificate जो आपको दूसरे कहीं जगह पर जब एडमिशन लेते हो तब वो काम आती है, ठीक है। I was expecting 145 and just got 113. I mean इस बार इतने बच्चे हैं, पिछली बार ऐसा कुछ मतलब मुझे लग रहा है कि हाँ रिज़ल्ट में मे बी कुछ ऐसी गड़बड़ी हो सकती है, क्योंकि एक दो बच्चा झूठ बोलेगा। काफ़ी बच्चे ने कमेंट किया है कि मैम जो रिज़ल्ट है that is totally unexpected, 125, 120 expect किए हैं और उन बच्चों के 81, 91, 100 ऐसे करके मार्क्स आ रहे हैं। तो उस वीडियो उसमें आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको सॉल्यूशन मैं प्रोवाइड करूँगी, and of course I am going to provide video on that in which we are going to you know this, इसमें हम क्या कर सकते हैं, लाइक कंबाइंडली और यूनिटी के साथ हम कुछ एक सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। सो, जब हम इंटरव्यू के थोड़ा हम डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि अब जो बच्चे हैं जिनका सिलेक्शन हो गया उनको थोड़ी हेल्प करनी चाहिए, तो जब उनका हेल्प कर देंगे उसके बाद, उसके जस्ट बाद मैं आपको एक वीडियो प्रोवाइड करूँगी जिसमें हम ये सॉल्यूशन निकालेंगे कि मतलब ऐसा रिज़ल्ट अनएक्सपेक्टेड क्यों बता रहे हैं सारे बच्चे, ठीक है।
मैम मुझे 2022 के MNS के लिए प्रिपरेशन करनी है, आम, आपकी ऑनलाइन क्लासेस करनी है। ऑनलाइन तो मैंने अभी तक आपको एक भी बार नहीं पढ़ाया है, ऑफलाइन जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वही मैंने कवर कराए हैं। और करंट अफेयर जुलाई के जो है वो काफ़ी बच्चे बोल रहे हैं कि जुलाई के करंट अफेयर, तो वो भी मैं प्रोवाइड कर दूँगी, डोंट वरी। अनुष्का, कुछ स्कैम हुआ है रिजल्ट में, मे बी देखते हैं। मुझे एक बेस्ट जो आइडिया लगा है, मैंने मेल किया है, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी कि उस मेल का क्या रिजल्ट है। Then we are going to discuss on this further topic. Ma'am, I am uh, having one doubt. My height is 151 centimeter and I do not belong to Gorkha or Himalayan region. So will they reject me in the medical or are there any chances? आपकी हाइट 151 है ना, तो मतलब मिनिमम हाइट तो 152 सेंटीमीटर तक अलाउड है, तो रिजेक्शन मिल सकता है इसमें हाइट में, क्योंकि आपने बोला कि रिलैक्सेशन भी नहीं मिलेगा फिर गोरखा और हिमालयन रीजन से नहीं हो तो, तो मिनिमम हाइट 152। मैम नेक्स्ट वीडियो आप सिलेबस पर बना दीजिएगा, मुझे पता नहीं है आपने पहले बनाया है, बट I feel like कि कुछ टॉपिक्स हैं ऐड हुए हैं, तो एक अपडेट वीडियो डाल दो। ओके, अपडेट वीडियो बेसिकली मैं प्रोवाइड कर दूंगी आपको MNS 2022 के लिए, जिसमें आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो कवर करने हैं। जैसे मैंने इस बार बताया था आपको 2020 का जो मैंने सिलेबस प्रोवाइड किया था कि ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज़ से हर बार क्वेश्चन आते हैं और इस बार भी 7 से 8 क्वेश्चन हर सेट में फंसे हैं। तो human health and disease important topic है। ऐसे ही और भी टॉपिक्स हैं जो मैं आपको कवर करा दूंगी इस बार भी। Okay, and update video basically जो बच्चे इस बार medical देंगे उनके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है कि उनके लिए एक medical से रिलेटेड अपडेट वीडियो मैं ज़रूर प्रोवाइड करूँगी, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है, कुछ चेंजेस हुए हैं और क्या-क्या आपको you know important चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है medical के टाइम पर। Ma'am if B M I result is underweight, is there any problem in it? Underweight और ओवरवेट में भी रिजेक्शन मिलता है, टेम्प्रेरी रिजेक्शन है लेकिन रिजेक्शन आपको देंगे वो if you are underweight और ओवरवेट। मैम medical में टीथ अरेंजमेंट और गैप का भी इफेक्ट uh, नहीं, कोई इफेक्ट नहीं होता, कैविटी नहीं होनी चाहिए। इवन ब्रेसेस भी हैं तब भी चलेगा, क्योंकि ब्रेसेस तो मैंने MNS ऑफिसर्स भी लगाए हुए देखी हैं, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Ma'am can BSF background students get any point in interview? देखो आपका जो डिपेंडेंट सर्टिफिकेट है वो आर्मी, नेवी और एयरफोर्स का होता है, है ना, तो इन तीनों में आपका डिपेंडेंट सर्टिफिकेट मिलता है और डिपेंडेंट सर्टिफिकेट के मार्क्स भी होते हैं। लेकिन जो you know ये जो बीएसएफ है, सीआरपीएफ है, सीआईएसएफ है, ये होम मिनिस्ट्री के अंदर आते हैं। तो बीएसएफ अगर बैकग्राउंड से हो, अगर कोई प्रूफ है कि आपके फादर बीएसएफ में है, तो वो आप प्रूफ दिखा सकते हो as a positive impact on interviewers. Otherwise as such इसका कोई पॉइंट वाइज कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, मुझे नहीं लगता कि कोई पॉइंट्स मिलते होंगे। आर्मी बैकग्राउंड से हो, नेवी बैकग्राउंड से हो, एयरफोर्स बैकग्राउंड से हो और उसका डिपेंडेंट है तो चलेगा, उसमें मिलते हैं आपको 5, 10 और 15 मार्क्स। लेकिन इसमें नहीं मिलता आपको, कोई मार्क्स नहीं मिलते इसमें, बट हाँ पॉजिटिव इम्पैक्ट तो होता ही है। मैम टॉन्सिल्स वालों को भी निकाल देते हैं। टॉन्सिल्स में ऑफ कोर्स रिजेक्शन होता है, क्योंकि आपका मैंने देखा है medical में uh, जो चेकअप होता है वो आपके ब्रेस्ट वगैरह और बैक साइड पर बो, बोन मैरो के दोनों साइड जो है वहाँ पर आपको स्टेथोस्कोप रख के डॉक्टर्स चेक करते हैं, और गले पर भी तो टॉन्सिल्स चेक होते हैं, तो अगर टॉन्सिल्स हैं तो रिजेक्शन मिल सकते हैं। Ma'am I am qualified but I have do not to go out of station to give the interview. I wanted to ask if the hospital will provide a staying place for me and my mom, or we have to book a hotel or something. Uh, you have to book a lodge or hotel or something for your stay, because interview में आपको जब जाओगे तो at least 2 to 3 days तो लग जाएंगे आपके interview and medical को complete होने में। तो उस केस में ये जो 2 से 3 दिन है, you have to stay on your own arrangements, कोई हॉस्पिटल्स आपको नहीं प्रोवाइड करेगा कुछ भी। 10th passing certificate CBSE provide किया है क्या? यार 10th passing certificate नहीं चाहिए, उनको चाहिए 12th passing certificate. 12th passing certificate लेके जाना है आपके अपने साथ, ठीक है। Is there any degree limits for knock knee? Knock knee का मैंने बताया आपको, गर्ल्स के अंदर नॉकनी जनरली देखा जाता है, तो कुछ डिग्री तक अगर है तो चलेगा, लेकिन अगर ज़्यादा ही वो दिख रहा है कि हाँ नॉकनी प्रॉपर है आपका, तो वो रिजेक्शन दे सकते हैं आपको, तो उस केस में रिजेक्शन मिलता है। Okay, they have got 142 marks. What is the good score for interview to get secure, uh, sure selection is the final merit list? देखो 142 marks in, uh, I think मैंने आपको टेलीग्राम पर आंसर दे दिया है इसका। 142 मार्क्स हैं आपके और टोटल 250 में से आपका you know merit list बनेगी, क्योंकि 100 आपके इंटरव्यू के प्लस 150 आपके रिटर्न के, तो 150 में से आपने 142 तो सिक्योर कर लिए, मतलब ये काफ़ी गुड स्कोर है, I mean very good score. तो 142 प्लस आपको I think 50 कुछ ऐसे आकर आपका मार्क्स आ जाता है इंटरव्यू में, तो आपका 100% सिलेक्शन है। Okay, one more girl asked me this. Ma'am, I am getting 110 marks. Are there good chances for selection in the final merit list, general category and ex-serviceman options? Okay, 110 है तब भी आपका सिलेक्शन होगा, क्योंकि आपका जो, अ, कट ऑफ है वो 108 गई है ना, आपने 110 स्कोर किया है तो ठीक है, ये तो आपने स्कोर कर लिया, पासिंग आपने कर लिया रिटन में, लेकिन अब इंटरव्यू में आपको at least I think 60 plus marks लेके आने पड़ेंगे, तो आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में पक्का नाम आ जाएगा। और ऐसा नहीं है कि फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आएगा तो आपका सिलेक्शन नहीं है। मैंने आपको बताया ना उस केस में भी कि लाइक अगर 250 बच्चे उनको लेने हैं या 220 बच्चे सॉरी लेने हैं उनको, तो 220 में से कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो मेडिकली अनफिट होंगे, जो मेरिट लिस्ट में आएंगे, और किसी का कुछ और इशू होगा, है ना, तो उस केस में you know उन बच्चों को हटा के आपको लेंगे अगर आपका you know 220 के बाद कुछ रेंज में मार्क्स आते हैं तो। तो डोंट वरी अबाउट दिस, मतलब इस चीज़ की तो आपको टेंशन लेनी ही नहीं है कि हम इंटरव्यू में जा रहे हैं और हमारे इतने मार्क्स हैं, क्या इसका इफेक्ट पड़ेगा या हम रिटर्न में कम लेके आए हैं, तो उस चीज़ की टेंशन मत लो, उस चीज़ की टेंशन लेनी ही नहीं है, क्योंकि इंटरव्यूअर आपके you know कॉन्फिडेंस को चेक करेगा और कॉन्फिडेंस आपका पूरा होना चाहिए उस टाइम पर। और सबसे बड़ी बात जो मैंने आपको you know ये मेरे को ये सेपरेट वीडियो में प्रोवाइड करनी थी, वैसे अगर कुछ बच्चे यहाँ तक वीडियो को देख रहे होंगे तो उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल बात होगी कि आपको कॉन्फिडेंस ऐसे भी सोच के आना चाहिए कि लाइक जो वहाँ पर MNS ऑफिसर्स बैठी हैं उन्होंने आपके लेवल के एग्ज़ाम नहीं निकाला है। सो ये मत सोचना कि वो आपसे ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं, दो they are intelligent, but ये कॉन्फिडेंस की एक अच्छी बात है कि आपने उस लेवल के एग्ज़ाम निकाला है जिन्होंने वो उन्होंने कभी फेस नहीं किया होगा, तो ये सोच के जाना कि उन्हें कुछ नहीं आता है, ठीक है, और वो जो पूछेंगे वो हम अच्छे से 100% उसका करेक्ट आंसर देंगे with full of confidence. Braces का कोई प्रॉब्लम नहीं है। दी मेरे माइग्रेशन सर्टिफिकेट प्लस टू का गुम हो गया है, बट मैंने डिजी लॉकर से डाउनलोड किया है, it is valid? Yes of course it is valid. Download कर लो और उसे प्रिंट आउट निकाल लो, ठीक है, और उसकी फ़ोटो स्टेट भी लेके जाना साथ में। इंटरव्यू और medical का प्रोसेस मैंने बताया आपको 3 से 4 दिन तक चलेगा, क्योंकि आपका अगर फर्स्ट बैच है, मान लो आपका 23 से स्टार्ट है ना, 23 का आपको अगर फर्स्ट बैच को बुलाया है तो उस पर उनको कोई लोड नहीं होता है उस दिन, क्योंकि आप ही बंदे होते हो, कुछ 40 बच्चे बता, बता, बताए हैं एक बैच में बुलाए हैं सॉरी, तो वो 40 बच्चे अगर फोर्टी टू अग-, फो-, 23 अगस्त को जाएंगे तो उन 40 बच्चों पर फुल फोकस होगा, तो वो कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का आई मीन, ज़्यादा से ज़्यादा medical का प्रोसेस आज ही आपका ख़त्म हो जाए और कुछ फिर नेक्स्ट दिन आपका medical बोर्ड बैठ जाए, बैठ जाए, तो उस केस में आपको 2 या से 3 दिन लग सकते हैं। फिर जब आगे बच्चे आते हैं ना उनको फिर उनके, उनके पास डबल लोड हो जाता है, क्योंकि एक तो आपका ही पेंडिंग है medical और ऊपर से उनका भी इंटरव्यू है फिर नेक्स्ट डे, तो ये इशू होता है। तो जो फर्स्ट बैच में होते हैं उनको कम दिन लग, लगते हैं उधर मतलब स्टे करने के लिए, तो वो डिपेंड करता है। वैसे मैं मानूँ तो अप्रोक्स, अप्रॉक्स 3 से 4 दिन, फोर, थ्री टू फोर डेज़ आपके लग जाएंगे, और ये 5 डेज़ भी हो सकते हैं अगर बीच में आपका संडे पड़ा तो, ठीक है।
If a student has already taken admission in some college and now the TC and migration is withheld with them, so what's the solution in this case? Um, TC अगर आपके पास फ़ोटो स्टेट है उसे लेके जाना, और अगर कॉलेज से आपने ग्रेजुएशन की तो ग्रेजुएशन के बाद जो टीसी और माइग्रेशन मिलता है तो उसे भी लेके जाना और उसकी फ़ोटो स्टेट। बट जहाँ तक मुझे पता है कि twelfth TC is important because आपका जो एग्ज़ाम है वो ट्वेल्थ बेस्ड एग्ज़ाम है, तो इसलिए ट्वेल्थ की जो टीसी है दैट इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो ट्वेल्थ ओरिजिनल की टीसी और फोटो स्टेट ये इंपॉर्टेंट है। अगर ओरिजिनल नहीं है तो फोटो स्टेट लेके जाओ, या फिर स्कूल से ट्राई करो एक बार जहाँ से आपने ट्वेल्थ की है कि वो एक और टीसी आपको दे दे, या फिर उसी फोटो स्टेट पर आप एक और बार स्टैम्प लगा के जाओ, तो स्टैम्प से भी वो ओरिजिनल हो जाएगी। Ma'am I am completed intermediate from okay Andhra Pradesh और Arunachal Pradesh board. I want to write this exam, what can I do when the notification, notification जो है वो आपका नवंबर एंड दिसंबर में रिलीज़ होता है, ठीक है, नवंबर दिसंबर, नवंबर के एंडिंग में और दिसंबर के स्टार्टिंग लास्ट तक ये एग्ज़ाम, ये नोटिफिकेशन रहता है, एप्लीकेशन फॉर्म रहता है, तो आप कभी भी फिल कर सकते हो। तो मोस्टली जो mns exam का जो नोटिफिकेशन है वो नवंबर दिसंबर में ही रिलीज़ होता है। नेक्स्ट 2020-22 का नोटिफिकेशन कब रिलीज़ होगा? नवंबर दिसंबर में। Okay the please do reply, parent का होना ज़रूरी है क्या साथ में? आ, देखो पेरेंट्स का अगर मतलब आपको लगता है कि आप अकेले हैंडल कर सकते हो सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह और जो भी आपको चीज़ें वहाँ पर रिक्वायर हैं तो दैट इज़ ओके, मतलब ये आपकी खुद की चॉइस है। बट अगर पेरेंट्स होते हैं तो भी आपको हेल्प मिलेगी, तो that is up to you ना, इसमें मैं क्या बोलूँ। फ़ोटो वही होनी चाहिए जो एडमिट कार्ड में है, हाँ वही होनी चाहिए वो फ़ोटो, तो नहीं है तो आपने जो एडमिट कार्ड में पेस्ट किया उसे निकाल के एडमिट कार्ड ऑफ इंटरव्यू वाले में लगा दो, है ना। अब उसका तो रिक्वायरमेंट नहीं है अगर एक ही फ़ोटो है, और अगर कोई फ़ोटो और है ना, मतलब इसमें आप खुद ही सोच सकते हो, अगर फ़ोटो है तो उसे मतलब और डुप्लीकेट निकलवा लो, और होनी ज़रूरी है वैसे, मतलब ये क्योंकि इसमें आपको एट फ़ोटोज़ और लेके जानी है ना, फिर वही फ़ोटोज़, ये एट फ़ोटोज़ ज़रूरी नहीं है वैसे कि वही लेके जाओ, अगर है तो और अच्छी बात है कि वही एट फ़ोटोज़ आपको इंटरव्यू में क्योंकि लगानी होती है बुकलेट्स में। डिपेंडेंट कार्ड चलेगा क्या? ऑफकोर्स चलेगा, डिपेंडेंट कार्ड्स के आपके पाँच मार्क्स या दस मार्क्स होते हैं। Ma'am my eyesight is so weak, minus five dioptre, I am selected for interview. ठीक है, medical में प्रॉब्लम होगी, मैंने आपको बताया प्लस माइनस थ्री डायोप्टर तक चलता है। दी पासिंग सर्टिफिकेट अवेलेबल नहीं है डिजी लॉकर पर भी, उसके बिना नहीं चलेगा क्या? अगर किसी को कोई आइडिया है तो प्लीज़। देखो यार, ये जो पासिंग सर्टिफिकेट है क्योंकि वहाँ पर मेंशन किया है डॉक्यूमेंट्स में तो इम्पॉर्टेंट है, लेकिन अगर कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, मान लो आपने बोला पासिंग सर्टिफिकेट नहीं है, तो ऐसा नहीं है कि वो आपको इंटरव्यू नहीं देने देंगे। लेकिन कुछ पॉइंट्स होते हैं डॉक्यूमेंटेशन के लिए भी, है ना, जो डॉक्यूमेंट्स उन्होंने मेंशन किए हैं वो आपको पास नहीं है तो कुछ पॉइंट्स आपके डिडक्ट कर लिए जाए मे बी, या फिर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़े, कुछ भी हो सकता है। इसका मेरे को एग्जैक्ट आंसर नहीं पता है, लेकिन फिर भी डॉक्यूमेंट्स तो होने चाहिए। पासिंग सर्टिफिकेट नहीं है तो आप इंटरव्यू दे सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिलेक्शन भी हो सकता है, मान लो वो बोले कि हाँ बाद में दे देना पासिंग सर्टिफिकेट, जो कि जो भी आपके पेंडिंग डॉक्यूमेंट्स हैं। Regular certificate is necessary. Regular certificate जो है वो अगेन I am saying कि मेंशन है तो लेके जाना। रेगुलर सर्टिफिकेट कोई ऐसा सर्टिफिकेट नहीं है, सिंपल आपको ए फोर शीट पे लिखना है अपना नेम, रेगुलर सर्टिफिकेट ऊपर लिख देना, अपना नेम लिख देना, उसमें स्टेटमेंट में अपना नेम मेंशन करना है, अपने फादर का नेम मेंशन करना है, एडमिशन नंबर मेंशन करना है, ओके। उसके बाद लिखना है कि I am this X and Y student as a and I am passed as a regular candidate from your school in this year. यहाँ पर प्रिंसिपल आपका साइन कर देगा। ये रेगुलर सर्टिफिकेट होता है। तो ऐसा नहीं है कोई प्रॉपर सर्टिफिकेट होता है तो वो हर कोई करवा, मतलब इसमें थोड़ा आप चालाकी भी दिखाओ ना, अगर रेगुलर सर्टिफिकेट नहीं है आपके पास तो इसमें क्या करो, एक ए फोर शीट लो, अपना नाम लिखो और जो भी एक्स एंड वाई लिखो और प्रिंसिपल से साइन करा लो। अगर प्रिंसिपल साइन नहीं करती है तो यार क्या ही बोलूँ मैं, अपना साइन कर लो। मतलब रेगुलर सर्टिफिकेट कोई सर्टिफिकेट नहीं होता है। अगर आपने सच में रेगुलर पास आउट किया है तो आप स्टेटमेंट लिख के और साइन करवा लो, ठीक है, तो वो रेगुलर सर्टिफिकेट होता है बस। मैम पासिंग मीन्स ट्वेल्थ द, नहीं नहीं नहीं, पासिंग सर्टिफिकेट अलग होता है यार, मैंने कितने बार बताया। ये जो मैंने वीडियो प्रोवाइड की थी आपको इंटरव्यू वाली, रीसेंट वाली, तो उसमें आपको मैंने पासिंग सर्टिफिकेट शो किया है, तो वो पासिंग सर्टिफिकेट आपको वैसा दिखता है। वो पासिंग सर्टिफिकेट अगर आपने सीबीएसई बोर्ड से किया है तो पासिंग पासिंग सर्टिफिकेट मिलता है ट्वेल्थ का। और मार्कशीट अलग है, ये मार्कशीट है जहाँ पर आपके मार्क्स शो किए गए हैं। पासिंग सर्टिफिकेट होता है कि आपने ट्वेल्थ पास किया है, और ये मार्कशीट होती है, तो दोनों में डिफरेंस है। How to ask question on Telegram, अगर क्वेश्चन टेलीग्राम पर नहीं भेज सकते हो तो इंस्टाग्राम पर पूछ लो। मैम लेग्स में डिफरेंस है, one is thin and one is smaller than other, is any problem in physical? हाँ फिजिकल में तो नहीं, medical में प्रॉब्लम होगी अगर डिफरेंस दिखता है तो। अगर डिफरेंस है तो medical में प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि डॉक्टर्स देखते हैं ना, फिर सर्जिकल में ही आता है ये चीज़ें। मैम डॉक्यूमेंट सारे ओरिजिनल चाहिए या फ़ोटोकॉपी से भी हो जाएगा? सारे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल दिखाना है और फोटो स्टेट उनको सबमिट करना है। इनकेस अगर कुछ डॉक्यूमेंट्स आपके ओरिजिनल फॉर्मेट में नहीं है तो उसकी एटलीस्ट फ़ोटोकॉपी होनी चाहिए। और जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स अगर ओरिजिनल में नहीं है फोटो स्टेट, तो प्लीज़ उसकी एक दो फोटोकॉपी और करवा लो। फॉर एग्जांपल मैंने टीसी के लिए भी कई बच्चों को बोला है जिनके पास टीसी है, ओरिजिनल नहीं है लेकिन फ़ोटोकॉपी है, तो उस टीसी की दो तीन फ़ोटोकॉपी और करवा लो ताकि इन फ्यूचर वो आपको काम आती रहे, ठीक है। तो फ़ोटो स्टेट भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें।
लेकिन ऐसा नहीं है कि आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट ही ओरिजिनल नहीं है, वो फोटो कॉपी है, तो ये इधर प्रॉब्लम हो जाएगी, है ना। ट्वेल्थ और टेंथ की मार्कशीट इंपॉर्टेंट है। medical कैसे होगा? medical जैसे होता है आपका हर दिन medical चलेगा। फॉर एग्जांपल मैं इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल देती हूँ। फॉर एग्जांपल आपका ट्वेंटी थ्री अगस्त को आपका फर्स्ट बैच है जो medical के लिए जा रहा है और इंटरव्यू के लिए जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके कितने दिन लगेंगे? दो से तीन दिन मैंने बोले, या तीन से चार दिन बोले, ठीक है। तो उस केस में आपका पहला दिन जो होगा, फर्स्ट दिन जो ट्वेंटी थ्री अगस्त है, वहाँ पर आपका इंटरव्यू भी होगा, साथ ही साथ आपका medical भी प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। अब मान लो medical प्रोसेस आपका सेकंड दिन भी चलता है, क्योंकि पूरा medical आपका नहीं हो सकता एक ही दिन में, तो ये दो दिन आपके कंप्लीट medical में लग जाएंगे। और जो आपका तीसरा दिन होगा उसमें medical बोर्ड बैठेगा, जो वो आपको बताएगा कि आप मेडिकली फिट हो या अनफिट हो। ओके, सो medical ऐसे होता है। medical का जो प्रोसेस है मैं आपको you know short में एक वीडियो प्रोवाइड कर दूंगी, जिसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी हाइट से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं बच्चों के द्वारा, और B M I index, eye and knock knee and, uh, U S G वगैरह कैसे कर, कैसे होता है, हाँ, वेट, ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें। तो medical पे मैं वीडियो प्रोवाइड कर दूँगी। कुछ टिप्स हैं बेसिकली, मतलब medical तो वो डॉक्टर्स करेंगे ना, मेरे को थोड़ी ना करना है आपका medical. Medical डॉक्टर्स करेंगे, वो बताएंगे आपको फिट हो या अनफिट हो। लेकिन कुछ टिप्स होती हैं medical में भी जो आपको वहाँ पर you know mind में रखना है कि हमें ये गलती नहीं करनी है medical के टाइम पर। लाइक यूएसजी होता है वो आपका, फिर आपका चेस्ट का एक्सरे होगा, फिर आपको यूरिन टेस्ट देना होता है। तो इन चीज़ मतलब यूएसजी मतलब एक medical में जो सबसे हार्डेस्ट जो प्रोसेस है ना वो मुझे यूएसजी लगा, because USG में मतलब इतना ज़्यादा प्रेशर डेवलप होता है और उसमें फिर हमें यूरिन टेस्ट देना है, तब तक हमें चेस्ट भी चेक कराना है, बहुत डिफिकल्ट होता है USG. Ma'am please tell I am overweight, can I, can I be selected? Overweight, ज़्यादा ओवरवेट हो और तुम मतलब कम नहीं कर सकते वेट तो वो रिजेक्शन मिलेगा, टेम्प्रेरी रिजेक्शन। तो फोर्टी फाइव डेज़ में आप ओवरवेट से अंडरवेट मतलब नॉर्मल हो सकते हो, अंडरवेट बोल रही हूँ, नॉर्मल हो सकते हो, है ना, तो कोई इशू नहीं हो उसमें ओवरवेट का। लेकिन हाँ टेम्प्रेरी रिजेक्शन मिल सकता है इसमें अगर ओवरवेट हो तो। मैम क्या हमेशा दिल्ली में ही इंटरव्यू होता है? नहीं ऐसा सच, मतलब इस बार ऐसा सुनने को आया है कि इंटरव्यू सिर्फ इस बार दिल्ली में हो रहा है, वो भी आर एन आर हॉस्पिटल में। लेकिन नॉर्मली आपका जो इंटरव्यू है वो R N R, sorry Delhi base में एंड ए एफ एम सी Pune में, ये दो जगह होता था। लेकिन अब पिछली बार आर एन आर और ए एफ एम सी पुणे में हुआ था, अभी बोल रहे हैं सारे कि ये आर एन आर में ही हमारा इंटरव्यू होगा, तो वहीं आपका medical भी होगा। Okay the please tell how can I make regular candidate from school. मैंने बताया ना आपको एक ए फोर शीट और ये सब चीज़ें, मतलब ए फोर शीट में लिख देना कि admission number, father name mention करके I am a regular candidate passing out from your school, या फिर passing out from this school in this year, ये लिखना है सिर्फ आपको।
Transfer certificate of course school से मिलेगा ना, जहाँ से आपने ट्वेल्थ किया है। कुछ क्वेश्चंस तो मतलब आप ऐसे पूछते हो, मतलब ma'am I want to know the general knowledge syllabus, कहाँ से कहाँ क्वेश्चंस आएगा, कहाँ से कहाँ से क्वेश्चंस आएंगे जनरल नॉलेज में। ये तो काफ़ी मतलब कितनी बार बताया, जनरल कॉलेज जनरल नॉलेज में आपके जो क्वेश्चंस होंगे वो मतलब हर फील्ड से होंगे, स्टैटिक जीके से, करंट अफेयर से भी कुछ क्वेश्चंस आएंगे। मैम मेरा हो गया है one forty seven point six eight से, please interview video. Interview video मैं प्रोवाइड करा दूं, बट इंटरव्यू में जो आपके डाउट्स हैं वो मुझे नहीं पता है ना कि मतलब आपको क्या डाउट्स है इंटरव्यू से रिगार्डिंग, क्या टिप्स देनी है मुझे। बस इतना पता है, पता है आप इंटरव्यू के लिए जाओगे तो वहाँ पर पहले आपका डॉक्यूमेंटेशन होगा, फिर इंटरव्यू स्टार्ट होगा, उसके साथ साथ आपका medical भी चलेगा। आ, मतलब ऐसा होता है कि जैसे आपका ट्वेंटी थर्ड को है, मतलब पहला ही एग्जांपल लेती हूँ, ट्वेंटी थर्ड अगस्त को आपका इंटरव्यू होगा ना, तो जो बच्चे आएंगे लाइक उन्होंने चालीस बच्चे एक दिन में बुलाए हैं, तो ये जो चालीस बच्चे हैं इनकी दो टीम बना देते हैं ए बी करके। तो पहली ए जो टीम है उनका पहले इंटरव्यू हो जाएगा, बी टीम का पहले medical हो जाएगा, या फिर वाइस वर्सा। तो फिर जब इनका medical ख़त्म, जब इनका medical हो रहा होगा और इनका इंटरव्यू हो जाएगा तो फिर इनको medical के लिए भेज देंगे और इंटरव्यू इनको इंटरव्यू के लिए, तो वो साथ ही साथ चलता है सारा प्रोसेस। बताया ना मैंने, बिल्कुल रीचेक हम मतलब मैं एक वीडियो प्रोवाइड करूंगी आपको, उसमें मैं वैसे मैंने अभी मेल किया है उनको कि काफ़ी सारे बच्चे बोल रहे हैं कि their marks is very unexpected, तो मतलब प्लीज़ आंसर की प्रोवाइड करो। जब उसका आंसर आएगा मेल का तो मैं वीडियो उसमें प्रोवाइड करूँगी कि क्या आंसर आया और क्या हमको फिर एक्शन करना है इसके बारे में। ओके, ये सारे क्वेश्चंस थे जो मतलब इस स्पेशली इस वीडियो से रिगार्डिंग थे, जो मैंने बोला था कि इस वीडियो में मैं आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड कर दूंगी, इससे रिगार्डिंग जो भी आपको डाउट्स है इस वीडियो के कमेंट में कर देना। तो जितने भी Comments थे आपके सारे मैंने क्लियर कर दिए हैं। अगर कुछ भी एक्स्ट्रा आपको you know information लेना है या फिर डाउट है तो you can ask me in the comment box. Okay, thank you.